नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का BharatDastak के ऊपर। दोस्तों, कल चंद्रशेखर ने जो दहाड़ा है संसद के अंदर वो बहुत जरूरी है। सबसे पहला जो उन्होंने मुख्य मुद्दा उठाया कि जिस प्रकार से विनेश फोगाट जो कि मेडल जीत चुकी थी सिल्वर देश के लिए और गोल्ड जीतने जा रही थी, लेकिन केवल बताया जा रहा है रिपोर्ट के हिसाब से कि सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम उनका वजन ज्यादा निकला तो उनको पेरिस ओलंपिक से डिस्क्वालीफाइड कर दिया गया और अब वो कोई भी मेडल नहीं जीत पाएगी। जो मैच वो जीती थी वो मैच भी अब डिस्क्वालीफाइड हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों चंद्रशेखर ने पूरा इल्जाम लगाया है इंडियन सिस्टम के ऊपर और पैरा ओलंप सॉरी मतलब जो पेरिस ओलंपिक में जो आ, जो टीम गई है सारे खिलाड़ियों को देखने के लिए उनके ऊपर, उनका कहना है कि विनेश फोगाट हमारी बहन अगर नहीं जीत पाई गोल्ड तो उसका कारण केवल सिस्टम है और सिस्टम से वो दिल्ली में भी लड़ी थी जब वो धरने में बैठी थी और आज भी वो सिस्टम से ही लड़ रही थी और सिस्टम के कारण ही हार गई। अगर सिस्टम सही होता, सब कुछ देख रेख सही होती, सारे फिजिशियन सही से काम करते तो आज हम देश में गोल्ड जीत गए होते और हमारे देश को पहला पेरिस ओलंपिक ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत जाता। उन्होंने ये दोस्तों बहुत बड़ी बात कही दोस्तों। और उन्होंने एस सी एस टी का जो रिजर्वेशन है उसका जो वर्गीकरण यानी कि कोटे में जो सब कोटा दिया गया है उसको लेकर भी बड़ी बात कही। मैं आपको बहुत ही शॉर्ट में सारी न्यूज़ बता दूंगा। उन्होंने जो इस पूरे भाषण में कहा है, उन्होंने जो कहा कि जिस प्रकार से जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कोटे में सब कोटा दिया है, यानी कि जो दूसरी जातियां हैं जिनको अभी तक लाभ नहीं मिला है आज़ादी के इतने वर्षों के बाद, सुप्रीम कोर्ट का ऐसा कहना है, तो राज्य सरकार चाहे तो उनको कोटे के अंदर यानी कि एससी कोटे के अंदर, एसटी कोटे के अंदर ही कोटे में सब कोटा देकर आगे बढ़ाई बढ़ा जा बढ़ाया जा सकता है। लेकिन Chandrashekhar Azad का कहना है कि रिजर्वेशन कभी इकोनॉमिक बेस पे मिला नहीं था, इसको जो मिला था वो जातिगत भेदभाव पे मिला था। और उन्होंने सबसे बड़ी बात कही कि अगर इस देश में अनकॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि असंवैधानिक ईवीएस यानी कि इकोनॉमिक इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का रिजर्वेशन दिया जा सकता है जो कि संविधान के हिसाब से गलत है, तो क्या पांच परसेंट रिजर्वेशन उन जातियों को नहीं दिया जा सकता जो कि एससी और एसटी वर्ग से आती है और जिनको अभी तक सही से रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिला है। उन्होंने बहुत बड़ी बात कही है दोस्तों। उनका कहने का मतलब यह था जिस प्रकार से अनकॉन्स्टिट्यूशनल असंवैधानिक रिजर्वेशन दिया गया दस परसेंट सवर्णों को, तो क्या पांच परसेंट इस देश में अलग से रिजर्वेशन सिस्टम बनाकर उन जातियों को जो कि बहुत पिछड़ी हुई है भारत में, जैसे मूसाहार हो गई या फिर वाल्मीकि हो गई या फिर ट्राइब्स में अलग अलग जातियां हो गई, तो उनको पांच परसेंट रिजर्वेशन क्या भारत सरकार नहीं दे सकती? क्या उनको कोटे के अंदर कोटा सिस्टम देना जरूरी है? उन्होंने उनका साफ साफ कहना था कि ये पूरा सिस्टम इसलिए बनाया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्योंकि रिजर्वेशन को तोड़ा जाए और जैसे एससी और एसटी की यूनिटी है तो दो भागों में इनको करा जाए, यानी कि कोटे के अंदर कोटा सिस्टम डालकर इन जो यूनिटी को तोड़ा जाए जिससे बहुजन समाज कमजोर हो या दलित वर्ग कमजोर हो, ऐसा उन्होंने संसद के अंदर कहा है दोस्तों। हालांकि दोस्तों पैरा सॉरी पेरिस ओलंपिक में जिस प्रकार से गड़बड़ी हुई है उसको लेकर आपका क्या कहना है? और जो चंद्रशेखर ने एससी एसटी रिजर्वेशन को लेकर कहा है कि जिस प्रकार से सवर्णों को 10 परसेंट रिजर्वेशन दिया जा सकता है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के तौर पर, तो क्या उन जातियों को जो बहुत पिछड़ गई है इस देश में, उन लोगों को अलग से कोटा सिस्टम बनाकर क्या अलग से रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता? बहुत बड़ा सवाल है, इसका उत्तर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चंद्रशेखर ने सही बोला या नहीं बोला, कमेंट जरूर कीजिएगा।